महाभारत की कुछ ऐसी कहानिया जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं महाभारत काफी बड़ा ग्रंथ है और इसमें बहुत सारी कहानिया है आप भी इनकी बहुत सी कहानियों को जानते होंगे लिकित इसमें कुछ कहानिया ऐसी भी जिनके विशय में बहुत ही कम लोगों को जानकारी है आए जानते हैं महाभाद की कुछ ऐसी ही कहानियों के बारे में द्रोणा चाडे महरसी भारद्वाज के पुत्र थे उनकी जन की कथा अजीब है एक बात की बात है कि भारद्वाज रिशी गंगा में श्नान करने क्या थे तो वहां नदी में एक अत्यन सुन्दर अपसरा को श्नान करते पे देखा उसे देखकर रिशी का मन मोहित हो गया और उनके सरीर से सुक्रानों निकल गया जिसे उन्होंने एक बरतन जो मिट्टी का था उसमें संग्रहकर के अधेरे में रख दिया उस बरतन का नाम द्रोण था अथा इससे जनंग हुए बालक का नाम द्रोणा चारे रखा गया महाभारत के युद में जब कॉल्गो की सेना पांडवों से पराजित होने लगी तो दुर्योधन ने इसका जिम्मेदार विश्म पिता मा को माना और उनसे यह करने लगा कि आप युद में अपनी संपुन सक्ती और बल का उपयोग नहीं कर रहे हैं दुर्योधन की अबास सुनकर विश्म पिता मा को बहुत क्रोधा गया तब ऐसा हुआ कि विश्म पिता मा ने सोने से बना हुआ पांच तीर लेकर उसे मंत्र पर कर अभी मंत्रित किया और उसके बाद दुर्योधन को विश्म पिता मा ने कहा कि इन पांच तीरों से पांच तीरों को आग को कल सुभा लोटा तो हूंगा श्रीकृष्ण भगवान को दुर्योधन और विश्म पिता मां के बीच की यह बात मालूम हो गए तब उन्होंने कुंति पुत्र अर्जुन को यह श्राद दिया कि तुम दुर्योधन से जाकर यह सभी तीन मांग लो दरसल एक पर दुर्योधन का प्रान खत्रे में था तब अर्जुन उसे गंधर्व से बचाया था तब दुर्योधन ने अर्जुन से कहा था कि तुम भी मुझसे प्रान रक्षा के लिए कोई एक चीज मांग लेना अधर श्रीकृष्ण ने इस मौके का लाग उठाते वे अर्जुन को दीम मांगने के लिए दुर्योधन के पास भेचा क्योंकि दुर्योधन ने अर्जुन को वादा किया था तो उसने सभी तीर अर्जुन को दे दिये अर्जुन का पुत्र अभिमन्यों और बलराम की बेटी बतसला दोहों एक दूसरे से फ्लेम करते थे लेकिन बलराम की यह इच्छा थी कि उसकी बेटी बतसला का विवा दुरियोधन के पुत्र लक्षमन से हो तब अभिमन्यों ने वत्सला से विवाह करने के लिए घटोतकश से सहायता मांगी थी तब घटोतकश ने दुरियोधन के पुत्र को इतना जादा डराया धंकाया कि उसने यह प्रन कर लिया कि वह जीवन भर का विवाह नहीं करेगा तब जाकर अभिमन्यों का विवाह बलरां की बेटी वत्सला से हो सका एक बार जब राजा पांडू जो पांडवों के पिता थी वह मरना सन स्थिती में पहुँच गया थी तब उन्होंने अपने पांडव पुत्रों को कहा कि तुम लोग बुद्धिमान और ज्यानी बनने के लिए मेरा मस्तिस्क खा जाओ तब के वज सहदे जो सबसे छोटा था उसने अपने पिता की इच्छा को पूरा किया और उनके मस्तिस को खाने लगा जब वे अपने पिता के मस्तिस को पहली वार खाने लगे तो उन्हें दुनिया की भूतकाल की घटनाओं की जानकारी हुई दूसरी बार मस्तिस को खाने पर सहदेव को अभी वर्थवान की घटनाओं की जानकारी प्राप्त हुई और अंतिम और तीसरी बार मस्तिस खाने पर भविश्य की घटनाओं की जानकारी मनने लगी इस तरह सहदेव पांड़ों में अकेले थे जो त्रिकाल दर्शी थे एक बार की बात है कि दुर्योधन शहदेव के पास युद सुरू करने का सही मुरद जानने के लिए गया तब सहदेव ने दुर्योधन को सत्रू होने के बाद युद सुरू करने का सही मुरद बता दिया महाभारत के युद में विजय के लिए अर्जुन के एक बेटे इरावन ने खुद की बली दे दी थी लेकिन बली के पहले वो यह चाहता था कि उसकी शादी हो जाए लेकिन उससे विवाह करने के लिए कोई भी लर्की तयार नहीं थी क्योंकि उसके पती की मृत्यू होने वाली थी तब श्रीकृष्ण भगवान ने मोहिनी रूपधारन करके इरावन से विवाह किया और उसके मर जाने पर रोते हुए उसकी विदाई की उटप्टी के राचा ने महाभारत युद में नहीं लड़ने का फैसला किया था अभी भोजन की कमी नहीं हुई थी एक बार उडप्टी के राजा से महाभारत युद के सेना के कुछ लोगों ने इस बारे में पूछताश किया तो उस राजा ने इसका कारण भी श्रीकृष्ण को बताया राजा ने यह कहा कि जब भी हम श्रीकृष्ण को खाना खिलाते हैं और वह भोजन कर रहे होते हैं तो उनके आहार से उन्हें इस बात का अनुमान लग जाता है कि कल के युद में कितने लोग मरने वाले हैं और उसी के हिसाब से खाना पकाया जाता है दृतराष्ण के एक पुत्र का नाम युद सुवी था जो की वैश्यजाती के एक दासी का पुत्र था वास्त्विक्ता यह थी कि दृतराष्ण का एक दासी से संबन था जिस युद सिका जन हुआ था दृतराष्ण के पतनी भानुमती के साथ सत्रंच खेल रहा था उस वक्त दृतराष्ण के खेल में कर्ण की जीत हो रही थी तब ही अचानक भानुमती ने वहाँ पर दृतराष्ण को आते देखकर खड़ी हो गई लेकिन कर्ण को यह पता नहीं था कि वहाँ पर दृतराष्ण आ रहा है तब जैसे ही भानुमती खड़ी होने लगी तो कर्ण ने उसे पकरना चाहा भानुमती को तो वह नहीं पकर सका लेकिन उसके मूतियों की माला कर्ण के हाथों में आ गई और वह तूट गई इतने में कि दृर्योधन कमड़े के अंदर आ गया तब दृर्योधन को देखकर कर्ण और भानुमती दोनों भैवित हो गये कि दृर्योधन को हम दोनों पर कहीं कुछ गलत आशंका न हो जाए लेकिन कर्ण दृर्योधन पर बहुत विश्वास करता था अता उसने केवल इतना ही बो कि अगर भतीन गलतियां ना करता तो युद में विजय हो जाता लेकिन श्रीकृष्ण वहीं पर उसका ऐसा करना देख रहे थे और वे दृर्योधन से बोले कि तुम कुछ भी उपाय करते तो भी तुम्हारी हार ही होनी थी कृष्ण के ऐसा कहने के बाद दृर्योधन ने अपने उंगली नीचे कर ली कर्ण अपनी धानवीरता के लिए बहुत प्रसित था कर्ण जब युद में मरनासन अवस्था में पहुच गया था तब भगवान श्रीकृष्ण ने उसकी दानवीरता की परिक्षा लेने की सोची उस वगभग गड़ी ब्राह्मन का रूप ध तोर सकता फिट कर्ण ने एक पत्थर से अपने दान तोड़कर ब्राह्मन को देने लगा लेकिन ब्राह्मन ने खुन से सने दात लेने से इंकार कर दिया तब कर्ण ने एक बान का आस्मान में चलाकर वर्शा करा दिया जिससे दान धुल गया आज के लिए इतना ही धन्यव झाल झाल